Hello friends, I am Chandana and welcome you to my channel Oureducation. तो आजकल आप देख रहे हो कि कोविड कितनी तेज़ी से बढ़ रहा है, वापस से केस बढ़ने शुरू हो गए हैं। ओमिक्रॉन पूरे देश में बुरी तरह से फैल चुका है और इस पर ध्यान देते हुए सरकार ने हर जगह कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए हैं, जिसके तहत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को भी बंद कर दिया गया है। अब इस टाइम पे अगर किसी का नुकसान हो रहा है तो सिर्फ हम जैसे स्टूडेंट्स का, क्योंकि हम ना ही एक अच्छी इंस्टीट्यूशंस में जा पा रहे हैं, ना टीचर से गाइडेंस ले पा रहे हैं, ना अपनी प्रिपरेशन टाइम पे कर पा रहे हैं, सारा कुछ रुक सा गया है। तो सारा का सारा नुकसान सिर्फ हमारा हो रहा है। तो इसके लिए अब हमारे पास एक बहुत अच्छी सॉल्यूशन है, अगर ऑनलाइन में ही हम अपनी प्रिपरेशन ऑफलाइन वाले लेवल की तरह कर पाए तो इससे बेटर हमारे लिए कुछ हो ही नहीं सकता। सो फर्स्टली आपको सबसे पहले अपनी एनसीईआरटी से स्टार्ट करना है, क्योंकि एनसीईआरटी इसके लिए बेसिक होती है। So you have to start from NCERT. Six to twelfth की NCERT, history, geography, political science आपको अच्छे से पढ़ना है और इसके साथ साथ बहुत मस्ट है कि आप पढ़ने के साथ साथ नोट्स भी प्रिपेयर करते जाओ। ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। आप जो भी पढ़ रहे हो इसके साथ साथ नोट्स आपको उसी टाइम बनाते जाना है। ओके, इसके बाद फिर आपको अपनी नोट्स प्रिपेयर करने के बाद, एनसीईआरटी से नोट्स प्रिपेयर करने के बाद आपको दो से तीन मंथ एनसीईआरटी पे रहना है। दो से तीन मंथ एनसीईआरटी से नोट्स प्रिपेयर करने के बाद तब आपको स्टैंडर्ड बुक पे स्विच करना है, जो जिसके लिए मैं एक डिफरेंट वीडियो बनाऊंगी कि किस सब्जेक्ट के लिए कौन सी बुक आपको प्रेफर करनी चाहिए। तो फिर आपको तब जाकर स्टैंडर्ड बुक पे स्विच करना है और फिर उससे आपको इम्पॉर्टेंट पढ़ना है जो आपके सिलेबस में मेंशन्ड है। और अब जो आप पढ़ोगे, अब आपको अपने सिलेबस को, जो आपकी आईएएस की सिलेबस है 2022 के लिए, उसको आपको अपने साथ रखना है और उसके अकॉर्डिंग ही आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है। आपको सिलेबस में जो भी पॉइंट्स दिए हैं उसे अच्छे से कवर करना है और सिर्फ वही कवर करना है। आपको सिलेबस से बाहर जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो आपके लिए सिर्फ टाइम वेस्ट होगा। इसके साथ साथ आपको न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर आपको डेली पढ़ना है और इससे आपको अपनी नोट्स प्रिपेयर करनी है। न्यूज़पेपर से जनरली हम नोट्स बनाते नहीं, नोट्स अपडेट करते हैं। मान लो आपने किसी टॉपिक पर नोट बनाई और अब आपने न्यूज़पेपर पढ़ी और उस टॉपिक से रिलेटेड कोई पॉइंट्स या कोई फैक्ट्स आपको न्यूज़पेपर में मिली, तो आप उस पॉइंट को अपने उस नोट्स में अपडेट करते जाओगे। इसी तरीके से आपको न्यूज़पेपर डेली पढ़ना है और उससे नोट्स बनाना है।
और इसके साथ साथ आपको करनी है आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस, जो कि मेंस UPSC मेंस एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आंसर राइटिंग। तो आपको UPSC में आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है, आपको अच्छे से टाइम निकाल कर उसके लिए प्रैक्टिस करना होता है। ओके, इसके साथ साथ आपको प्रीवियस ईयर पेपर देखने की ज़रूरत है। अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व करते हो तो आपको एक एक्सपीरियंस रहता है कि कैसे आपने अपनी प्रिपरेशन की है, आपका कितना प्रिपरेशन हुआ है, आपको और कितनी मेहनत करने की ज़रूरत है, आप किस लेवल पे हो, वो सब के लिए आपको एक बार प्रीवियस ईयर पेपर ज़रूर पढ़ना है। और इसके साथ साथ काफ़ी कोचिंग आपको मॉक टेस्ट सीरीज़ प्रोवाइड करवाती है, आपको वो मॉक टेस्ट अटेंड करना है। मॉक टेस्ट से आपको क्या होता है कि आप उस लेवल की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर पाते हो और जब आप एग्ज़ाम में बैठते हो तो आपको कुछ नया सा नहीं लगता है, क्योंकि आपने जो है अपनी प्रिपरेशन खुद से की होती है, तो आपको वो एक्सपीरियंस रहता है कि एग्ज़ाम में कोई कैसे क्वेश्चंस आएंगे और कितने टाइम बैठना होगा, कैसे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। तो आप उस टाइम आपको एग्ज़ाम के टाइम कुछ नया सा नहीं लगेगा। और आप बहुत लोग होते हैं जो डर करके फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम देने में डर करके ही बहुत कुछ भूल जाते हैं, तो यहाँ आपके साथ ये सिचुएशन नहीं होगा अगर आप मॉक टेस्ट अटेंड कर रहे हो और प्रीवियस ईयर पेपर भी सॉल्व कर रहे हो। इसके साथ साथ आपको खुद को इंटरव्यू के लिए ग्रूम अप करना होगा। इंटरव्यू एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज होता है। काफ़ी बच्चे बोलते हैं ना कि मेंस निकल गया, हो गया हमारा, ऐसा कुछ नहीं होता है। अगर आप सोचते हो कि आपने मेंस एग्जाम अच्छे से दे दिया तो अब तो हो ही जाना है, तो ऐसा नहीं है। इंटरव्यू भी बहुत इंपॉर्टेंट रखता है, तो आपको इंटरव्यू के लिए भी खुद को ग्रूम अप करते रहना है। तो ये थी कुछ बेसिक टिप्स अगर आप विदाउट कोचिंग प्रिपेयर करना चाहते हो UPSC के लिए। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आपको अपना एक टाइम टेबल रेडी करना है और कंसिस्टेंट रहना है। ये नहीं कि आज पढ़े या एक हफ्ते पढ़े उसके बाद फिर दो दिन छोड़ दिया, वो काम नहीं करना है, क्योंकि वो दो दिन फिर कब दो महीना बन जाता है आपको पता नहीं लगता है। So you have to be consistent and you have to prepare a proper study time table. Okay, तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.